हलो दोस्तों, आप देख रहे हैं ये है चाहते पते क्यान आप दो होते हैंजा काश्वी डूनों बातने लगते हैं। काश्वी कैती है मैं आने ही सकती क्या सर्प्राइज देना था इसलिए आ गई अरजुन आयल वी बोलने वाला होता है कि वो बोलते बोलते रुक जाता है कि अंधेरे में मोहित महिमा की कमरे में आता है और उसका मुह दबा कर ले जाता है चिलाने की कोशिश करती है पर मोहित उसका मुह दबाते हुए जोर से पकड़ की ले जाता है महित हस्ते होगा महिमा से कहता है जो काम दूरा रह गया तो उसको पूरा भी तो करना है अंधेरे में किसी कमरे में ले जाता है और काश्वी उठती है और देखती है महिमा गायब है तो काश्वी अर्जुन को उठाती है और सारे घर में ढूंडती है पर महिमा कोई पता नहीं होता काश्वी सारे घर वालों को पताती है कि महिमा कहीं भी मिल नहीं रही है कहीं मुहित तो उसे ले नहीं गया मोहित महिमा बात करते हैं और दोनों आपस में जोर जोर से हसने लगते हैं पर ये क्या ये दोनों तो आपस में मिले हुए हैं और ये सारा प्लैन महिमा का किया कराया है मोहित के द्वारा किया गया रेप ये सब कुछ महिमा के एक प्लैन का हिस्सा था बताती है कैसे उसमें उसको मुहित को दादी से मिलवाया और एक बूडी ऊड़रत की जिससे दादी को मुहित बहुत अच्छा लगा और वो महिमा के तुर महिमा अपने प्लैन्स के बारे में बाते करने लगते हैं कैसे उन्होंने होटेल में बाते की काश्वी को गिराने का प्लैन बनाया और कैसे सके वीडियो को आगे बनाने से पहले आप वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें अगर आप फेस्बुक पर देख रहे सकर कि महिमा अपने लिए अर्जुन की मन में प्यार पैदा क करना चाहती है महिमा करती है अर्जुन और काश्वी तुम कितने बड़ी फूल हो तुम्हें एक बार भी पता नहीं चला हम लोगों का प्लैन क्या है अब तुम देखना मैं कैसे तुमारे अर्जुन को तुम से चीनती हूं इधर मोहित और महिमा आपस में बात करी ही रहे ह होते हैं कि एक साया उनकी तरफ पड़ता है आपको क्या लगता है कौन हो सकता है यह मुझे तु लगता है नित्या होगी आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं